नमस्कार, झारखंड के 10 प्रमुख खबरों में स्वागत है। आइए एक एक कर पूरी खबर जानते हैं। राज्य में 15 मई तक स्कूल, कॉलेज और मॉल बंद रखने की सिफारिश, साथ ही लॉकडाउन बढ़ाने की भी उम्मीद की जा रही है। खबरों के मुताबिक संक्रमण में काफ़ी तेज़ी से हो रहे फैलाव के कारण यह निर्णय लिया गया है। सभी राज्य 15 मई तक लॉकडाउन बढ़ा सकते हैं। टाटा ग्रुप कंपनी ने तेरह सौ पचास रुपये की लागत का बनाया किट। खबरों के मुताबिक यह किट एक घंटे में रिजल्ट दे देता है। टाटा ट्रस्ट की इकाई इंडिया हेल्थ फंड के द्वारा यह किट बनाया गया है और टाटा ग्रुप का सबसे बड़ी कामयाबी माना जा रहा है। यह किट की खासियत यह है कि कम लागत में बहुत कम समय में यह जांच का रिपोर्ट पॉजिटिव दे देता है। हिंदपीठ के चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात, ड्रोन कैमरा से की जा रही है निगरानी। आपको बताते चले कि दूसरी मरीज हिंदपीठ में मिलने के बाद यहाँ की निगरानी तेज़ी से कर दी गई है। वहीं रांची नगर निगम के द्वारा तीन किलोमीटर की दूरी तक सैनिटाइज करने का निर्णय लिया गया है। तमिलनाडु में फंसी झारखंड की 200 लड़कियां सुरक्षित हैं। तमिलनाडु में फंसी झारखंड की 200 लड़कियां ने झारखंड सरकार से सुरक्षा के लिए गुहार लगाई थी। लॉकडाउन की वजह से एक फैक्ट्री में फंसी हैं। लड़कियों ने झारखंड सरकार से मदद को गुहार लगाई थी। वहीं Hemant soren ने झारखंड के स्थानिक आयुक्त को इस मामले को जांच और जल्द से जल्द कार्रवाई का निर्देश दिया है। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति को पत्र लिखकर अपने वेतन का 30% पीएम राहत कोष में देने की बात कही है। देश के सभी राज्यपाल 30% तक वेतन अगले एक सालों तक देंगे, जिससे कि इस संक्रमण से निपटा जा सके। शिक्षकों ने दिया अपना एक दिन का वेतन। खबरों के मुताबिक सभी शिक्षकों और कर्मियों ने अपना एक एक दिन का वेतन पीएम केयर फंड को प्रदान किया। वहीं राज्य में भी यह दान दी है। यह मामला श्याम प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय रांची का है। जेएसएससी द्वारा प्लस टू हाई स्कूल इतिहास विषय के शिक्षकों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो चुका है। हम आपको बताते चले कि जेएसएससी में प्लस टू हाई स्कूल का मामला बहुत दिनों तक लंबित था, जिसे हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है। हाई कोर्ट ने अपना फैसला में कहा है कि जिन अभ्यर्थियों ने पूरे इतिहास के साथ स्नातक किया है वह यह नियुक्ति परीक्षा के लिए योग्य हैं।
सिविल कोर्ट में पहली बार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से किया गया बेल। झारखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रंजन ने निर्देश पर बोले कि यह पहली प्रेस वीडियो कॉन्फ्रेंस है, जिसके द्वारा बेल की गई। सभी अपने अपने घरों से ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अपनी बात रखी, जिसमें कि बेल दिया गया। मुख्यमंत्री राहत कोष में बाईस पॉइंट इक्यासी करोड़ जमा हुआ। Hemant soren ने लोगों से राहत कोष में राशि देने की अपील की। उन्होंने कहा कि राहत कोष में यह राशि बहुत कम है। व्हाट्सएप ने इस संकट से बचने के लिए गलत मैसेजों को किया बैन, एक से ज़्यादा को नहीं कर पाएंगे फॉरवर्ड। खबरों के मुताबिक व्हाट्सएप पर गलत अफवाह ज़्यादा फैल रहा है, जिसको देखकर यह कदम उठाया गया है। ऐसे में अब आप एक से ज़्यादा को फॉरवर्ड नहीं कर पाएंगे। आशा करता हूँ कि आपको खबर अच्छी लगी होगी, तो आप एक लाइक वीडियो को शेयर करें। साथ ही साथ आपके मन में सवाल हो तो आपको हमें से पूछ सकते हैं। आज के लिए बस यही, thank you.